दोस्तो आर्मोरिया चैनल में आपका स्वागत है और आज मैं एक अलग तिरह की टॉपिक लेकर आई हूँ आज तक सबके मन में कहीं ने कहीं भ्रह्मा और भ्रांती और मिथक कुछ प्रचार के वज़़से ब्लड डुनेट करना बहुत मुश्किल होता है दोस्तो मैं बता दूं कि इस समय भारत की इस्तिती यह है कि 30 से 35 परसेंट लोग कहीं ने कहीं एनिमिया के चपेट में आ जाते हैं उनमें ब्लड की कमी हो जाती है और हर वर्स कम से कम 8 से 10 मिलियन यूनीट ब्लड की ज़रुवत पड़ती है लेकिन डूनीट कितना हो पाता है सिर्फ 5.5 मिलियन यूनीट मतलब आप समझ सकते हैं कि आधा के करीब इस से बहुत लोगों की जान चली जाती है जिस घर में लोग ब्लड डूनीट करने वाले भी होते हैं जानकारी के वेगर कहिन कहिन डर की वजह से वो अपने ही परिवार को ब्लड नहीं देते हैं दोस्तों ये ब्लड देना बिल्कुल खतरनाक नहीं है अगर मैं आपको बताऊं तो ये 100% सच्चाई है कि इससे फायदे जाना है नुकसान बहुत थोड़ा है बहुत माइल्ड है एक बेकती अपने जीवन में कई बार ब्लड दे सकता है और ये ब्लड देने से क्या-क्या लाव हो सकते हैं वो मैं आपको बता रही हूँ आप इसको समझेए पहली चिज होती है कि आप मतलब जब ब्लड आप देते हैं तो उसके पहले आपके कुछ ब्लड टेस्ट किये जाते हैं कुछ आपके और ली चीजों को जो वहां पे डॉक्टर्स होते हैं, जो लैब टेक्निशन होते हैं, वो आप से पूछते हैं, तो इसमें क्या होता है कि कोई भी आप में अगर बीमारी है, वो होने से पहले जानकारी हो जाती है, आपका एक मैं यू कहूं तो आपका पूरे शरीर की कहीं न कहीं टेस्ट हो जाता है, और आपको ये जानकारी मिल जाती है, कि इस समय आप बिल्कुल स्वस्त हैं, अगर किसी तरह का कोई प्राबलम निकलती है, जैसे सूगर वगएर है, कुछ इस तरह की चीज़े होती है, वो तुरंट आपको पता चल जाता है, जिससे आप समय से प का बचाव करती है, बहुत फाइदे मंद होता है, क्योंकि उम्र के साथ कहीं न कहीं ब्लड ठीक होता है, मतलब गाळा होने लगता है, और उसमें क्लॉट बनने लगते हैं, जमा होने लगते हैं, जब ब्लड डोनेट कर दिया जाता है, तो उसकी पसाथ ये ब्लड पतले हो गया तो कभी भी हार्ट अटेक का खत्रा नहीं होता तीसरी चीज़ है दोस्तों कि आईरन जो लग तत्व हैं मारे शरी में जिसकी वज्जह से ब्लड बनता है इसी आईरन की कमी हो जाती है तभी हमें यह किसी को ब्लड की कमी यह एनिया हो जाती है तो इसका बहुत ज़ादा होना भी शरीर में ठीक नहीं है क्योंकि ये बहुत ज़ादा हो जाएगा तो कहीं न कहीं आक्सिडेटिव हो जाएगा जो लीवर की बिमारी या लीवर जैसे लीवर कैंसर जैसे बिमारियों को ये बहुत ज़ादा डिपलफ कर देती है तो आप लीवर की बिमारी से बच जाएंगे, हाट की बिमारी से बच जाएंगे और जो तीसरी चीज होती है कि बहुत ज़्यादा आइरन लेने से इसका जो एक प्रिशर होता है, जो दबा होता है वो बहुत सारे आरगन को डिस्टर्ब करता है उसमें लीवर मेन है और इसका जो आकसी करण है इससे भी बहुत ज़्यादा दिक्कत होता है क्योंकि इसका काम होता है कि ज़्यादा जब आइरन इकठा हो जाता है तो वहाँ पे ये कहीं न कहीं एक परत बनाने लगता है एक जो है वो वहाँ पे इकठा करने का काम करने लगता है तो इससे परिशानिया बढ़ जाती है दोस्तों बिल्कुल नहीं घवराना चाहिए बलड देते समय यह बहुत ही सरल और आशान भी दी है और जो पांचवी चीज होती है सब लोग इससे परिशान है मुटापा जो चर्वी बहुत ज़्यादा होती है तो बलड डोनेट करने से कहीं न कहीं मुटापे से भी निजात मिल जाता है मुटापा कम हो जाता है जो बेक्ती बहुत ज़्यादा सुस्ती जैसे वो काम नहीं करना चाहता है मोटे पन की वज़ा से तो अगर ब्लड वो डोनेट कर देता है अपने जीवन में एक दो बार तो वो काफी बिमारियों से तो बचेगा ही बचेगा साथ में वो कहीं स्लीम भी हो जाएगा और एक्टिव भी हो जाएगा दोस्तों जो छटवी चीज होती है यह बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि कहते हैं न कि मन मन के हारे हार है मन के जीते जीत तो इससे मांसिक जो सुकून मिलता है वो बहुत बड़ी चीज होती है और सुकून तो विमारियों का राजा है वो सबको कहीं न कहीं खतम करने का एक बहुत बड़ा सादन है जब आप कभी किसी मरीज को बलड दे देते हैं और वो ठीक हो जाता है तो आपको जो मांसिक संतुष्टी मिलती है यह बहुत ही बहुत अच्छा लगता है और बहुत आनंद मैं भरी होती है बलड डोनेट करने से क्या नुकसान होता यूँ कहें कि इससे कंप्लिकेशन क्या है तो दोस्तों बहुत ही छोटे छोटे कंप्लिकेशन कुछ होते हैं पहली चीज होती है कि बलड डोनेट करने के बाद पसीना आ जाता है थोड़ी घबराहाट होती है थोड़ी उतेजनाय होती है कुछ व्यक्ति थोड़ी सी अपने आपको बेचैन महशुष करते हैं और जुमें चीज होती है कि कभी-कभी उल्टी आ जाती है लेकिन इसको तुरंट मैनेज कर लिया जाता है अब मैं आपको बताओं कि किस उम्र से किस उम्र खटक ब्लड डोनेट करना चाहिए और ब्लड डोनेट करने के बाद किसी को ब्लड देने के बाद क्या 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 करना चाहिë तो दोस्तों 18 साल के उपर कीलोलुप है उनका वेड 45 किलो ग्राम से 50 kg के बीच होना चाहिए और जब ब्लड डोनेट कर रहे होते हैं तो उनको बुखार खासी सर्दी ये सारी चीजें नहीं होनी चाहिए ब्लड डोनेट करने के बाद तीन घंटे के अंदर हेवी डाइट लेनी चाहिए बहुत जादा तरल पेपदार्थ लेना चाहिए उसके लिए आप फल इस्तिमाल कर सकते हैं फल के जूस सबजियों के शूप और आईरन यूक्त जो बहुत सारे सबजियां जो ग्रीन वेजिटेविल होती हैं उसमें होती है वो ले सकते हैं और भी आईरन यूक्त बहुत साधन है जैसे कि आप जो घर का गुड होता है गुड ले सकते हैं आप चना ले सकते हैं आप घर में अगर हैं गाउं साइड में हैं या इधर तो गन्नी का जूस ले सकते हैं तो ये बहुत सार सेव ले सकते हैं फल में तो बह 20 घंटे से 48 घंटे तक थोड़ा आपको जो पेपदार्थ है उसको अधिक लेना है और क्या नहीं करना है तो आप जिस दिन ब्लड डुनेट करते हैं उस दिन कोई बहुत हैबी एकसरसाइज मत किजिए अगर बहुत भारी कारी करते हैं तो उसको मत करिए बाकि आप 12 घंटे सिर्फ 12 घंटे बचाना आप जैसे रुटीन में रहते हैं जो कारे करते हैं जैसे खाते हैं बिल्कुल वैसा ही करिए कोई इससे ना बचाव करना है ना कोई परशानी की बात होती है दोस्तों रक्तदान महादान इससे बड़ा ना कोई योगदान तो जीवन में जरूर एक बहुत ही ज़दा कहीं कहीं संतुष्टी मिलेगी और आपको भी लगेगा कि आपने किसी का जीवन बचा लिया तो दोस्तो मुझे उमीद है कि ये टॉपिक आपको अच्छी लगी होगी जो अभी तक मिथक परचार थे आपका भैथा उससे कहीं कहीं आप निकले होंगे और सही जानकारी प्रात करके आप खुद ब्लड डोनेट करने की सोचेंगे और अपने दोस्तों में अपने ग्रूप में हर किसी को बताएंगे तो दोस्तों अभी तक अगर आप आर्मोरिया चाइनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं वेल आइकन को प्रेश नहीं किये हैं तो प्लीज कर लीजिए क्योंकि मैं बहुत ऐसे टॉपिक लेकर आती हूँ जो आपके जीवन से जुड़ी होई है जो आपके परिवार के लिए जरूरी है दोस्तों शेयर करना लाइक करना तो आपका कारे है तो आप जरूर करिए और इसी के साथ आपको बहुत बहुत धन्यवाद